एक इटालियन विलेज में दो कजिन रहते थे, पाबलो और ब्रुनो, दोनों बहुती बड़े सपने देखते थे, और विलेज के सबसे अमीर आदमी बनना चाहते थे, पाबलो और ब्रुनो बहुती हार्ड वर्किंग और समझदार भी थे, उन्हें बस एक उपरचुनेटी क मिल भी गई, उस विलेज को दो लोगों की जरूरत थी, जो पास की रिवर से पानी भर कर ला सके, और ये काम पाबलो और ब्रुनो को दिया गया, गाउव वाले उन्हें एक बगेट पानी के लिए एक पेनी पेई करते थे, ब्रुनो को लगता था कि मेरा सपना पूरा होने वाला है, लेकिन पाबलो अभी भी थोड़ा कनफ्यूज था, उन हेवी बगेट को उठाने की वज़े से पाबलो के हाथ बहुती दर्द करने लगे थे, इसलिए पाबलो पानी भरने के अलग-अलग तरीके सोचने लगा, और उसे एक बहुती अच्छा आइडिया आया, औ जो कि उसे काम के इंस्टन्ट पैसे जो मिलने लगे थे, इसलिए उसने पाबलो को इग्नोर किया, और ज्यादा पैसे कमाने के लिए वो ज्यादा बकेट भरने लगा, लेकिन पाबलो ने अपने प्लान पर धीरे धीरे वर्क करना स्टार्ट कर दिया, वो आदे दिन पर pipeline बनाने का काम करता उससे पता था कि ये काम बहुत ही मुश्किल होगा और ऐसा करने से उसकी income भी कुछ time के लिए बहुत कम हो जाएगी वो ये भी जानता था कि pipeline बनाने में कम से कम एक दो साल लग सकते हैं लेकिन उसे अपने idea पर पूरा भरोसा था इसलिए उसने pipeline के लि ब्रुनो की income डबल हो चुकी थी वो बड़ा घर खरीच चुका था उसकी lifestyle बदल चुकी थी अब वो नई नई चीजे खरीचता था जिसकी वज़से गाउवाले उसे Mr. Bruno कहकर बुलाते थे ब्रुनो जब weekend पर मज़े करता तब भी Pablo pipeline के लिए खुदाई का काम करता था पाब महिनों बाद Pablo की आधी pipeline बन चुकी थी जसकी वज़से उसे पानी भरने के लिए अब बस आधे रास्ते तक ही आना पड़ता था इससे उसका काफी time बचने लगा और वो pipeline बनाने को ज्यादा time देने लगा कुछ महिनों बाद Bruno ने realize किया कि रोजाना इतनी बड़ी bucket उठाने से उसका सरीर अब पूरी तरह से ठक चुका था अब वो पहले जितना पानी नहीं ला सकता था जसकी वज़से वो बहुत परिसान रहने लगा और लोग उसे Bruno the bucket man कहकर बुलाने लगे और इस तरफ महिने गुजरते गए पर Pablo ने अपनी pipeline पर काम जारी रखा और देखते ही कुछी साल में Pablo ने pipeline complete कर ली अब वो bucket उठाने की जगह pipeline से गाउवालों को 24x7 fresh पानी देता था जिससे Pablo पहले से बहुत ज्यादा कमाने लगा था अब situation ऐसी हो गई थी कि अगर Pablo काम नहीं भी करता यानि अगर वो सो रहा हो पार्टी कर रहा हो या कहीं घुमफिर रहा हो द जरा रुकिए और सोचिए कि आप एक bucket केरियर है या एक pipeline builder कि आपको पैसे कमाने के लिए Bruno the bucket man की तरह हर दिन काम पर जाना पड़ता है या Pablo the pipeline man की तरह कुछ टाइम के लिए बहुत मेहनत से काम करना पसंद करोगे जिससे जब आप सो रहे हो तब भी आपको पैसे मिलते रह इस bucket caring world में हमें यही सिखाया जाता है कि अगर आपको ज्यादा पैसे कमाने है तो आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ज्यादा buckets उठानी पड़ेगी अपने time को ज्यादा से ज्यादा trade करना होगा जो सच नहीं है ओथर कहते है कि अगर आपको reach दिखना है तो आपकी ज इसान को देखकर ये नहीं बता सकते कि वो wealthy है या नहीं, क्योंकि wealth hidden होती है, health और wealth दुनिया की दो ऐसी चीज़ है, जिसमें आपकी दिल्चस भी हो या ना हो, वो आपकी life को impact करते ही है, health की बात करें तो आज modern science ने बहुत तरक्की की है, हमारे पास कहीं बिमारियों का है कि human body work कैसे करती है, human body के लिए क्या सही है, क्या गलत, health problems के लिए हमारे पास doctors है, लेकिन wealth problem को लेकर किसकी advice लेनी चाहिए, वो हमें नहीं पता, लोग ये भी नहीं जानते कि पेशा काम कैसे करता है, लोग आज भी investing से डरते हैं, और आज भी financial literacy ना होने की वज़े से time high है, वहाँ ज्यादा पेशे कमाने के लिए लोग दो दो तीन तीन एक्स्ट्रा जोब करते हैं, बट ऐसा क्यूं जब एक bucket man बनना इतना ही खराब है, तब भी क्यूं ज्यादा तर लोग इसी lifestyle को follow करते हैं, वेल, उसका answer हमारी upbringing में है, क्योंकि society, teacher या पूरा education system हमें सिफ यही सिखाता है, कि आपको एक Bruno the bucket man केसे बनना है, एक secure job केसे लगानी है, लेकिन कोई भी आपको Pablo the pipeline man की तरह सोचना नहीं सिखाता, आप सोच रहे होगे जिनकी high paying job होती है, वो तो बाकियों से खुस रहते होगे, बट author कहते हैं कि ये secure और dream job सिर्फ एक illusion है, आपकी salary चाहे कितनी भी ज्यादा क्यों न हो, जब तक आपको पैसे कमाने के लिए अपना time sale करना पड़ेगा, तब तक आप इस bucket carrying world में ही फसे रहोगे, डेरिल स्टोबरी एक बहुत ही successful baseball player थे, जो सिर्फ baseball खिलकर हर साल 5 million dollar तक कमाते थे, और अलग-अलग brand deals और personal brand से generate होने वाली income मिला क उन्होंने अपने 40th birthday से पहले ही 100 million dollar earn कर लिये थे, अब आप सोचेंगे कि इतने पैसे मिलने के बाद तो उन्हें कभी कोई financial problem नहीं आई होगी, लेकिन ऐसा नहीं था, strawberry को baseball से suspend करने के बाद उनके पास कोई income source नहीं था, और कुछ टाइम बाद पता चला कि उनके पास अप सारी wealth खतम हो गई, वहीं दूसरी तरफ एक छोटे से टाउन में Margaret और Donald नाम की एक school teacher रहती थी, जो पिछले 50 साल से एक ही school में पढ़ा रही थी, जहां उनकी salary बस कुछ 100 dollars ही थी, लेकिन जब 100 साल की age पे उनकी death हुई तो पता चला कि उनकी net worth almost 2 million dollar थी, अब आप सोच रहे ह इसा कैसे possible हो सकता है, इतनी low income वाली एक ओरत कैसे एक millionaire बन सकती है, आइडिया बहुत ही simple है, Margaret अपनी low paying job में बलही छोटी bucket स्केरी कर रही थी, बट साथ वो हर month consistently अपनी थोड़ी सी income का कुछ amount stocks में invest करती थी, जिससे उनकी एक long term pipeline बिल्ड हो रही थी, वहीं Daryl Strawberry ने अलग-अलग चीजों पर research करने के बाद, psychologist को पता चला है कि सबसे ज्यादा खुस वो लोग थे जो अपनी life खुद control कर रहे थे, कहते है money doesn't buy happiness, जो सच भी है कि आपकी खुसी पेशों पर depend नहीं करती, पर उससे मिलने वाले freedom पर depend करती है, 1440 से पहले जितनी भी books लिखी जा और 100 घंटे का काम machine के leverage से सिर्फ एक घंटे में पूरा हो जाता था, इसी तरह companies के CEO अपने काम के लिए employees को hire करके उनके time का leverage लेते हैं, मान लीजे आपको एक restaurant open करना है, तो आप एक dishwasher, waiter और chef का का काम अकेले नहीं कर सकते, आप एक time पर एक ही काम कर सकते हो, लेकिन जब आप employees को hire करते हो, तब आप उनके time का leverage लेते हो, जिससे एक ही time पर आपके कहीं सारे काम हो रहे होते हैं, और आज हमारे पास leveraging का सबसे best tool है internet, आज के time पे pipeline बिल्ड करने के लिए आपको reverse से पानी लाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बेठे बेठे जब चाहें तब काम कर गे, internet की help से अपनी pipeline बिल्ड कर सकते हो, यहां आप content create करके करोडों लोगों तक अपनी बात पहुचा सकते हो, आप अपना खुद का e-commerce store बिल्ड कर सकते हो, जो बीना आपके involve हुए 24x7 open रहेगा, जहां customers कभी भी आपकी website पर आकर आपके products खरीच सकते हैं, इसे author e-pipeline कहते हैं जो 21st century की सबसे best pipeline है, अब आप चाहें सो रहे हो या vacation पर हो, यह pipeline आपके लिए पैसे generate करती रहेगी, आप मानो या ना मानो पर internet 21st century की सबसे best pipeline है, इसलिए दोस्तों यह सारी book summary's को मैंने आपके लिए audio में convert कर दिया है, जो आप Apple Podcast, Google Podcast और Spotify जैसे किसी भी podcast player पर सुन सकते हो आपको याद रखना है तो सिर्फ मेरा नाम